नमस्कार दर्शकों, जैसे कि आप जानते हैं कि G20 summit चल रहा है और G20 summit के चलते मोदी जी ने पहले भी एक अपना सपना रखा था कि यंग एंटरप्रेन्योर्स को वो बहुत ही प्रमोट करते हैं। आज भी हमारे साथ G20 के इस मंच पे जुड़े हैं एक यंग एंटरप्रेन्योर। आइए इनसे जानते हैं कि G20 भारत में चल रहा है और इससे भारत का कद कहाँ तक पहुँचा है और हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर का एक सपना है कि भारत को नंबर वन देश बनाना पूरे विश्व में, तो किस तरीके से ये सोचते हैं, आइए जानते हैं। जी, हमारे साथ राहुल पंडिता जी जुड़ चुके हैं जो कि डिजिटल एजुकेशन से जुड़े हैं और साथ ही साथ रियल एस्टेट में इन्होंने अपना अच्छा नाम कमाया है। किस तरीके से आप देखते हैं कि G20 हमारे देश ने बेखूबी तरीके से हो रहा है और आज उसका अंतिम दिन है, तो किस तरीके से भारत का परचम पूरी दुनिया में लहराया है?
एक ही चीज़ कहना चाहूँगा, जो हम हर टाइम कहते हैं कि इंडियाज़ टाइम हैज़ कम। ऐसा इवेंट जहाँ 85% percent of the world's GDP involved है। कल अगर हमने प्रेस ब्रीफिंग में देखा कैसे India has emerged as a diplomatic leader in terms of the best G twenty summit. Financial stability, sustainable development, climate change, इन तीनों के तीनों बिहेवियर्स पे इंडिया की राय से पूरी सहमति पूरे वर्ल्ड की कैसे है, कैसे इंडिया एक वर्ल्ड लीडर की तरह बाहर आया है। इससे अच्छा टाइम और इससे अच्छा future I don't think so. Prime Minister Narendra Modi ji की लीडरशिप पे हम लोग जो स्पेशली एंटरप्रेन्योर्स हैं, हम लोग जो यंग जनरेशन है, हम लोग जो एक्सपेक्ट करते हैं इंडिया से, मुझे नहीं लगता इससे अच्छा इवेंट कभी इंडिया में हुआ है। और and in future I feel that the time for future is is here. India का टाइम आ गया है to emerge as a world leader.
जी, आपका छोटे शब्दों में मानना यह है कि मोदी है तो मुमकिन है।